तो अब लोगन टॉपिक तो देखी लिए अपना तो आज का जो वीडियो का टॉपिक है वह है रेयर स्पॉन तो आज हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं इस वीडियो को स्टाट करने से पहले मैं आप लोगो थोड़ा सा बता देता हूं जब मैंने सुबा यह टॉपिक सोचा वीडियो बराने के लिए तो बता मैंने क्या देखा गाई कि मैं गूगल किया सबसे देखा विडियो चेक करता हूं कि जो मैं सोच रहा हूं क्या वो लोग भी तो गैस इंफॉर्मेशन का भी गलत निग रही है और मतलब मेरी नहीं गूगल कि अगलाद निखली गाइज मैं ब्लेम नहीं कर रहा है बट अच्छल में मेरे कोई चीज समझ आई गाइज कि मतलब जो रेर स्पोन वर्ड होदा नहीं तो गाइज आंसर सिंपली ए नू रेर पोक्यों घाईज वो हता है जो कि रेरल रेरली आता है गाईज और रेरली मतलब समझ जाओ गाइज तो जो मतलब मैंने गूगल पर लिस्ट देखी ती रेर पोक्यमों की उसमें कुछ पोक्यमों ऐसे थे जो कि मैं आपको यहां दिखा जिता हूं गाईज तो इसे ग्रोली था ग्रोली तो पर रेर पोक्यमों में आ रहा था है तो गाईज अगर आप नश्कर करेंगे गाईज रेर पोक्यमों स्पांस के बारे में जिसमें कि में बहुत साजीजे कवर करेंगे तो मैंने लिस्ट में कूछ कुण स्लोग तरकेते से अर्डिलाटीनेश था क्वेद'm यसाईट यसे ड्राटीनी फॉर्मीध में बट कुछ लोगो गये बिल्कुल भी एंशके बाद जुक्रस गडेशंत। तो उस लिस्ट के एकॉर्डिंग यह था कि वह लिस्ट सब को देख के बनाई गई है तो शायद कुछ कंट्रीज में ग्रोलित कम अपीर होता हूँ तो गाइज हम स्टार्ट करते हैं वीडियो फटावर्ज है भाई तो यहां पर मैंने गाइज फाइफ टिप्स देनी आपको पाच टिप जो कि आपको रेर पोकिमोन डेफिनेटली दिलाई गाईज और अगर आपको रेर पोकिमोन ना मिलें टिप से तो मतलब आप कुछ भी क कर सकते हो गाइज यह वीडियो डेडिकेटेटल लेवल बन से लेगे लेवल 40 थक के प्लेयर के लिए यह बात में पहले ही बोल देता हूं कोई भी लेवल हो यह वीडियो आपके लिए डेडिकेटेटले गाईज क्योंकि यह मेरी स्टड़ी है तो समाझ जाओ गाइज प्र तो यह दो इवेंट का नाम मेंगा स्टेमब्र तो मेगा स्टेमबर में घएस क्या होने वाला यह पता होजही है यहाँ पर बहुत सारे फ्कीमोन अपेर होले गाइज अगर नहीं देखिए तो में अवट हम आज़ने लगा दूमाल इस तैक है हम यह आपर पर स्नोरलेग्स नहीं विलते हैं तो टिप नुम्मर वन है गाईस फोलो इवेंट्स यू आप जस्ट फोलो दा इवेंट्स एंड फोर देट यू आप जस्ट क्लिक अन सब्सक्राइब बटन यू आपग्रेट यू और अपडेट यू एस फास्ट पॉसिवल गईस टिप नुमर वन गईस यह अपनी कि हम लोग को इवेंट्स को फोलो करना है अगर हम लोग इवेंट्स को फोलो करेंगे तो हमारे पास ऐसे रेर पोकिमोन बिलेंगे गईस तो गईस यह मैंने किसी जिम से नहीं लड़ा है यह मेरे को मिला है एक इवेंट के थरू जो की था गोफेस्ट जो की पेड़ था गईस बट यह मैंने अपने गाउं में पकड़ा तो बरेली लिखके आ रहा है तो यह मैंने वहां पकड़ा है गईस और बहुत सारे पोकिवान है जो मैंने रेर स्पोन में पकड़े हैं जैसे कि मैंने पकड़ा है फ्लाइगोन गईस ठीक है जोल्ट्योन पकड़ा गईस लेपरास पकड़ा है गईस मैगमार पकड़ा है गईस और मैंने ओनिक्स पकड़े हैं गईस तो यह ओफ सीजन में तो जैसे कि जो प्लेयर लेवल थार्टी प्लस है वो लोग इस ट्रिप को इतना फोलो नहीं करेंगे क्योंकि वो लोग इन पोकिमों को पकड़ चुके होंगे तो बात ऐसी है कि बहुत सारे पोकिमान ऐसे जो कि हर जगा पियर नहीं होते हैं अब जब पोकिमान हर जगा पहुंचे गाइसे तो उसके लिए रेट्स आपको रेट्स करने हैं तो बहुत सारे लोग ऐसे जिनके घर के पास जीम है बट लोग नहीं हाते तो यह वो पोकिमोन से जो कि लेवल थी तक रेट्स अगर आप लेवल लड़ेंगे तो बहां पर भी आपको मिल जाएंगे गाइस तो मैं आपको दिखाता हूं कुछ पोकिमोन तो पता नहीं यह वाला यह वाला तो गाइस यह तो यह वाल लग रहा है मुझे हां गाइस देखिए यह मैंने रेट्स से लड़ाए गाइस तो मैच एम्प जिसकी ऑपिश भी मदलब थेख थाग है जाइस अच्छी इस है यह यहाँ व का मैचम पोकिमोन मैंने कैच किया यह थाज यह मैंने एवाल्व नहीं किया यह कैच किया है और यह वाल्व सुल लड़ा थाज सॉलॉ रड़ी थी और आइस फॉल और लड़ी मैंने इसको पावर अब तो कि यह स्पॉन नहीं है इसलिए रहर है गाई और सबसे अची मात है इन रेट के बारे में लेवल 3 के बारे में इनमें जो भी पोकी मोन मिलते हैं वह बैस्ट इस वर पीवीपी मैचम् पो गया सब्सक्राइब पता है कि नहीं मिलता अलोलन राइचू हो गया तो यह सारे प आप 7 km एग हैच्च करकी आप ले सकते हो गयाज बट अभी टॉपिक रेट्स का तो आप रेट्स करके आप इनको पकर सकते हो गयाज अगर आपका लेवल थाटी थाक है तो क्योंकि लेवल थाटी होना चाहिए कम-जेखम और आपको लेवल थाटी रेट अकेले जीतनी है तो उसके लिए मैं यहां पर आई बटन में वीडियो लगा दूँगा जिसमें टिप दे रखी कि कैसे आप लेवल थाटी रेट अकेले जीत सकते हो गयाज ठीक है तो गयाज अब चलते है टिप नंबर थरी तो गयाज यह जो टिप है यह मतलब में टिप तो गयाज यह बाखी तो होट स्पोट एक ऐसा वर्ट है जिसका मतलब होता है कि आपको चीजों का मैमोराइज करना मड़ेगा मैमोराइज मतलब होता है जैसे कि आप मेरे संखर के दोने पोकी स्टॉप देख रहे हैं ठीक है अब इस पोकी स्टॉप पे मुझे रियर पोकीमोन बहुत ज्यादा मिलें गयाँ जोल्टीएउन लेपरास वाइबरेव और आपका ओनिक्स तो कही बार मिला रास्ते में इदर मिलए ता फ्लाइगोन और यहाँ धोर तो दूर किया भी लभा वहां पोज़ाई नहीं दो शायनी वाला वैस तो मुझे का चीज़े याद है गईस क्योंकि आपन का इसी अरिया में घुमते रहते हैं तो अपन को याद है कौन सा पोकेद मुझे कहा मिलते हैं गईस ठीक है तो यह एक होट स्पोट है मेरे लिए तो यहां पर मेरे लिए बहुत ज़्यादा रेर पोकीमों आपियर होते हैं और सबसे बढ़िया बात है इसको पकड़ इसले लेता हूं क्योंकि जब भी मैं यह क्लिक करता हूं तो यहां जितने ही पोकीमों आवलेवल है वो मुझे इधर शो जाते हैं अभी यहां पर कुछ और पोकी स्टॉप भी शो कर रहा है जो कि दूर दूर है जहां पर मेरे लिए जाना पॉसिवल नहीं है बट यहां जैसे कोई भी पोकीम अब आप लोग स्टॉफिंग करते हो तो आप लोग के लिए उनिक्स इतना वह नहीं होगा बट गैस जब ऑफ दिन चलता है जो मैंने गीम स्टार्ट किया था उस टाम ओनिक्स नहीं मिलता था तो इसलिए भाई मेरे लिए रियर था और बहुत सारे प्लेयर ऐसे होंगे ज होट स्पोर्ट की बात करें तो यहां पर सबसे बड़ा मतलब बात यह है कि जैसे मेरा दोस्त है जिसका नाम शुभम चौहान है वह रहता है उत्राखंड उत्राखंड एक हाई एल्टीड एरिया है तो वहां पर क्या बताओ मैं आपको वहां पर ड्रेटीनी जो है वह पर लगन रोल और फ्लाइवान के पार्ट मतलब हम उसका नाम भूल गयां वैसा मज़े यहाद रहता है तो वह पोक्यों रॉक टाइप ग्राउंट टाप पोक्यों काफी अपिर होते हैं वैसे उसके वहां पर ड्रेगन टाइप पोक्यों काफी जादा प्यादा पीर होते ह हम सोगाइब अब चलते हैं तिप नंबर फॉर श्राइज अगर आप इवेंट को फोलार नहीं कासिक कोई बात भी आप रेट नहीं कर सकते हैं कोई बात नहीं आपको होट्सपूर्ट नहीं मिल रहा है कोई बात नहीं काई यह कैसी ऍ सिप का legitim आ कौ को लफ़ कोनशिक यह on स्नॉर्लक्स भी मिल जाएगा पिंचर भी मिल जाएगा लाप्राज भी मिल जाएगा आपके दिमाग में यह यह से भी पोकीमोन आ रहे हैं जो कि मतलब spawn होने वाले Pokemon से वो सारे Pokemon आपको मिल जाएंगी tip number four है का ऐसी टीप है जो की ultimate tip ऐस so guys याइस यह tip है आपको बहुत बारा इसके बारे बोला है guys तो यह है guys simply आपको रहें से बता देता हु दिखा देता हूं तो अगर आप देख रहे स्क्रीन में थोड़ा समझ यह होंगे हैं क्या बोल रहा हूं तो यह है बैटल विद टीम गो रॉकेट टीम गो रॉकेट लटने से आपको सब कुछ मिले आपको मिलेगा लैपरास स्नॉर्लेक्स एलेक्ट्रोबर्स लाविटार यह पोकेम अभी एलावन दो कि यह रहाएज तो यह अभी टारल को ने वाल किया है कैसे गाइस को यह मैने वाल तो मतलब ऐसे कर लिया बड यह मैने पकड़ा कैसे दो है यह मैने टीम रॉकेट सब्सक्राइब आप दो तरिक अई यह नहीं जा है आप देखते हैं यह प्रिफाइड फ यह सब कैसे मिला मुझे एक रेयर स्पॉन है ये रेयर है लेविटर इस रेयर गैस तो यह मुझे कैसे मिला बैटल विथ टीम को रोकेट तो गाइज यह मैंने चार आपको टिप बता दी गाइज तो इस वीडियो में आपको पास टिप बताने वाला हूं जैसा कि मैं बोल चुक है आप लोगों तो गाइज करना कि आपको फिफ्ट टिप जो है वो मौस्ट इंपोर्टेंट टिप है जिसको करने के बाद आपको इस सारी टिप करने में इसी होगी गाइज वो यह है कि गाइज फटा वट से गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाइज काब कौन सा इवेंट होने वाला है प्रवीन भाया आपको बताएंगी गाइज सबसे बढ़िया तरीका है मुझसे बात करने का है व है अब लोग के मैकस्व मेसेज क्या होते है है यह सब होते हैं अब लोग आगे बढ़ते हैं नहीं हो अब लोग तो कोई भी लिख सकते हैं सिधा कोशन भूठ सकते हूं मुझसे लाइब स्ट्रेम गाइज और बार बार पुच्छो कर ना आपके रिप्लाइब नि कर रहा और गाइस आप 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 लोग को हैल्प मिली हो गाइस सुनने में सारा बहुत सिंपल लगता है गाइस बट इस सिंपल चीज कोई अम लोग इंगोर करते हैं अगर आप लोग ने वीडिया तक देखिए तो भाई समझ लोगाइस बागी बहुत सारे लड़के हैं हमारे इस वीडियो को देखने वाले ऐसे लोग आई एस की त्यारी कर रहे हैं और बहुत जल्दी में होते हैं इस वीडियो को यह वीडियो पता नहीं कितने मिनट की है वचिक है वाइच के मिलते हैं वाही जाँ बोगाई यह जाँ है वाई पि लोगाई है वटेक केर के मिलते हैं माई तो गाई बाई आगी आगी अ झाल झाल